ओम अलख नो अनहद नाद उजावे आत्म जावरुती ओम अलख नो अनहद नाद उजावे आत्म जावरुती प्रभु प्रीतिनो मधुर साद सुनावे आत्म जावरुती ओम अलख नो अनहद नाद उजावे आत्म जावरुती आत्म जावरुती नमस्का दर्सक्मित्रो आत्म जागुरुती ना आधना आ कारेक्रमनी अंदर फरीदियु एक वार आप सोवनु खुब दिल्थी स्वागत करूँ जू मित्रो आपने दरेक वखते कोई न कोई नवा सुन्दर विश्यवी साथे चर्चा करिये छे मित्रो आपने जानिये चे के जीवन मां आपने जे कई सफरता मले चे तेनो आधार ये आपना व्यवार उपर रहेलो चे अने मित्रो आपने दिवस दर्म्यान गाना बदा लोकोनी साथे इंटरेक्शन मां आविये चे व्यवार मां आविये चे परन्तु ते वखते आपने दरेक वखत जे व्यवार होई छे अलग अलग होई छे तो आपनों ते लोको साथे नों व्यवार एक खुब सुन्दर अने उत्तम असे अने जो केरेक आपनों मन असांत असे अथवा तो टेंसन मां आसे ते ये लोको साथे नों आपनों व्यवार जे वो जोई है कि वो उत्तम नहीं होए एटले के मित्रों आज ए state of mind जे छे ए हमेशा समय नी साथे बदला तुरे छे तो आज state of mind सक्क्यों होई तो हमेशा एक सर्खु एक्रस अवस्तामा केवी निते रहे एटले के स्थित प्रग्न अवस्ता केवी निते प्राप्त करी सका तेना उपर आजे आपने चर्चा करी सुमित्रों आपना मन उपर गणिबदी बाबतों नो प्रभाव पड़तो है जे अने तेने कारणे आपनु state of mind जी ये आवार नवार फ्लक्यूएटेड थतू है जे तो जीवन मां आ श्थित प्रग्न अवस्ता सामाटे मेरों वी जर दिदी एक सिन्य ब्रह्मा कुमारी गीता बेन आ विशय उपर चर्चा करवा मते श्टूडियो मा हाजर जे तो दिदी आधना आ विशय उपर आप श्टूडियो मा चर्चा करवा आवया जो तो सव प्रथम तो आपनू दिल थी खुब स्वागत करू जू वेल्कम टू दिश प्रथम तो मने ये समझाओ क्या स्थित प्रग्न अवस्था के जेनो घीतानी अंदर बन उल्लेक करवा मा आवे चे अने अवार नवार आपडे बिजरीते के ये तो आपना स्थेट ओफ माइंड विशे वाच्चित करिये चे तो आ स्थित प्रग्न अवस्था इटले सू स्थित प्रग्य आज शब्दज बतावे चे के स्थीर प्रग्या स्थीर प्रग्या माना शानपन विजडम सद विवेक एने केवाई स्थित प्रग्या आपनी विवेक व्यक्ति के परी स्थिती ना प्रभाव मान आवे अनि पोतानी असली सत्य शुद्ध स्थिती मान ए स्थीर रहे एने केवाई स्थित प्रग्या स्थीत प्रग्या प्रग्या एकले सद बुद्धी, सद विवेक बराबर जे विजडम एनने प्रग्या के वाए एक छे नौलेज, ज्ञान पड़ेमा थी जे आपने सारी वात सीखे अने पोता नामा धारन करिये एनो और थे कि आपने ए परिस्थिती थी आ विवेक सिख्या जे मापे कहिँ कि जीवन माँ परिस्थितीयों तो आवेच्छे अने आपने भाद भाद नी व्यक्तियों साथे ना संपर्क माँ आविये ची सवारे उठीये ची ये त्यार्थी मांडी ने तकली व्यक्ति साथे मलवानू थाईची। धर्खिने मनो स्थिती पत पुतानीची। अब्दावाजे। कोई वन्हा दमा सा ना शंति ना विचारो साथे मलबेची। तो कई चिन्दा विचारो लएने आउतु है ने मालेची। कोई मनमा अजम्पो लईने आवेचे, कोई मनमा गुसो लईने आवेचे, कोई मनमा वियर्थ भरीने आवेचे, दरेक ना मननी स्थिती अलग लग चे. अवी व्यक्ति जे विचारो साथे आपणने माले छे एना विचारोनो प्रभाव आपणी मनो स्थिती उपर नाकता हुई छे एना ए विचारोने आपणे आपणी मनो स्थिती ती फेस करी एकले जो आपणी मनो स्थिती स्रेस्ट होई तो सामेवाडी व्यक्ती ना विचार प्रवाह ने आपड़े एना प्रभाव मा नहीं आवी जही, पड़े एना फोर्स ने आपड़े खाड़ी शक्की सू, एने दूर करी शक्की सू. संसार नी आजनी जे परिस्थिती चे, एक हल्चल उपर नीचाई, आ हल्चल अने जंपा भरी स्थिती मा केवाई चे, ने के आज एज चाली रहे चे, क्विस्मी सदी ने अपड़े कहिये चे, के एज ओप पैनिक, एकले के एक हल्चल अपहीवल अफरात अफरी नौ यूग चे उखेवा मारे चे, अचानक एविवदी परिस्थिती उत्पन थाई चे, नू मन जे चे, बहुझ उपन नीचे थाई चे, बराबर, एव आता वरण मा, आजे जे विश्याय आपे लिदो चे, बहुझ उपियुक्ता चे, और दरेक व्यक्ति बाटे एज जरूरी चे, ए आजे दरेक मनुष्य माते आँ विश्याय खुब जरूरी चे, करणके हल्चल ना वाता वरण नीवच्चे, एना प्रभाव थी मुक्त पोता नी शांत स्थीर, सत्य मनो स्थिती मा रेवु, ए आजे खुब जरूरी चे, तोज आपडे पार्खी शकीसू अने साचो अंदर्माज वात करू तो तमें जे करूँ त्ये प्रमाने सामे व्यारी वेक्तिना मन ना संकलपू नो प्रभाव आपना मननी स्थिती उपर पड़तों आई जे तो आवी वखत है कोई ए पोताना मन उपरसू पुरुसात करो जो ये जेती करी ने आपने जे स्थित प्रग अजना समय में आप जूओ तो दरेकना मननी अंदर नेगेटिविटी वधू होई जे अजे दरेकना मनना कड़्यूग ने अंते शूओ दरेकना मनमा वियर्थ चिंता भाई असुरक्षित्ता अनिश्चित्ता विशय वासना क्रोध हिंसा वेर जेर इरश्या वाई अब ते नेगेटिव टेंडन्सी स्थी ईंतर ने गात्त व्यासना व्यास distance तो ःना थी आपड़ी मनोस्तिती विक्रत होई जाओ याने विक्रत मनोस्तिती साथे व्यक्ति व्यक्ति ने माडती होईजे, अने एना जे वाइब्रेशन्स छे, ये अपड़ी मनो स्थिती साथे टकराता होईजे, एतली जो आपणने ए अभ्यास न होई, यहां योग ये आपणने उपयोगी बने छे, कारणके स्थित प्रग्य अवस्था ए योगी नी सर्वो चवस्था बतावामा आवी चे, और योग ये अपणना दरेक माटे जरूरी चे, योग ये आपणी जीवन पद्धती चे, जीवन दरेक ने माड़ू चे, पन के वाम आवे चेंके तमारे तमारू जीवन कई रिते जीवू चे, योग मार्गे जीवू चे, के भोग मार्ग योग जीवन पद्धाती चे आपने योग दिवस अंतर राष्ट्री योग दिवस मनावयो एक विस जुन ने अने आजे ए खा विश्वनी अंदर जे शरू थायो चे तो ए बतावे चे के योग एकोई धर्मा ना थी योग एकोई हिंदु ना थी योग एकोई मुस्लिम ना योग एक विशुद्ध विज्ञान चे जीवन माटे जीवन ने स्रेस्ट रिते जीवानी एक पद्धती चे एकला माटे दरीक व्यक्ति ना जीवन नी अंदर ए जरूरी चे के ननी मोटी बाबत्तों मा आपडू मन अपसेट ना थाय जाय आने पोतानी ओरीजिनल शुद् सेट रहे, स्थित रहे. इतला माटेज तो आपने जीवन माँ आप्रयास करिये चीए, अभ्यास करिये चीए, पचि ए योग अभ्यास केवाए यने मेडिटेशन को, के पॉजिटिव थिंकिंग को, के प्रेयर को लोको विविद रूपे अभ्यास करता होई चे. जे माँ आपने थोड़ा समय माटे बधी परी स्थितियों थी वातों थी पुताने मुक्त करीने, पुतानी असली सत्य शुद्ध आत्म स्थितिनु चिंदन करिये ची. अने आत्माओं माँ जे परमाँ छे ए परम शक्ति परमात्मानी साथे मनने जोड़ी आपने एनी स्मृतिनु अभ्यास करिये ची. जेती अपड़ी मनो स्थिती शक्ति शाड़ी बने, और नानी नानी बाबा तुमा अपड़ी मनो स्थिती अपसेट ना थाई जाए, उची नीची ना थाई जाए. ज स्थिती शाचानीची बेदा जाए एक शाचे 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 शाची खर्रानीची शाग्ड़ी मनो स्थिती शाची वड़ी मनो स्थिता हध स्थिती गनाीची और स्कूंदमेंकि दोासे कासे शाचा के शाची ब deepen, भशे कि पक दो beginnings LOVE लिगोसोन फिर शाची को ब करता हुख्ये चे के मैं बधाने सट करी दिदा पन वास्तव माँ शवथी जरूरी जे आ कळा छे जीवननी के कोई पन परी त्थितिमा तंमें पोती PKM के तमारो परिवार के तमारा बढको नानी मोठी बाबतोमा अल्चलमा ना आवी जाये अने नी मनोस्थिती बगड़ी न जाये, वास्तोमा एमा सेट थावानी कड़ाने, सिखवानी औने शिखवानी जरूजी. Mindset. वो ताना mind ने आपड़े positively सदा सेट राखवानों जे. बराबर चेट परिस्थिती न पर्भुमाना आवे. तो आपड़ा मनने पछी बिजा कोई थीक के विर्ते करी शक्ता, आपणे जी थीक करूँ पड़े अने मन दिस्टाफ थाई जाये, एकले कि आपड़े पुते डिस्टाफ थाई जाये छी, पछी कोई पण कारिया आपड़े सारी रिते न अथी करी शकता. तो जीवन मां एक तो आपड़ने इंपोर्टन्स ओफ अवर मेंटल स्टेट एक खुब स्पस्ट हो जे, कि आपड़ी मनो स्थिती ए आपड़ा जीवन नी तमाम स्थिती नो अधार जे, यक्ती फिजीकली, एकोनोमिकली, सोश्यली, वेल सेट होई, पड़ पोता नामा जे अपसेट थाया करतो होई, दुखी थाया करतो होई, एस्षान्त थाया करतो होई, तो सोश्यली के एकोनोमिकली ए वेल सेट होई तो पड़ एनो कोई अर्थना थी, आम जो आजे दो थाई पर ना सके थी थी, आन्ने मानिलो के एने वार्सागा तक बद्दू चलो पत्नी खोब सारी, बाड़कों खोब सारा, धन्दों खोब सारो, पण बच्मन मा एक एवी घटना बनी गयेली, जेनों प्रभाव ती एनू मान एतलू बदू डिस्टरब थायू असे त्यारे, कि ए व्यक्ती, ए ज्यारे मने मलया त्यारे उमानू चुके, पंजावन वरस नी आसपास ना हता, छता पण ए मेंटली खुब जपसेट हता, येना वाइफ मारी पास से लईने आवया ता, अन्दे त्यारे अमने बतायू के, आ एक बाबत मारा जीवन मा बनी जिन्या कारणे, मारू त्यारे मन एक्ट्रू बदू डिस्टब थाई गयू के, आजे सारी पत्नी सारो परिवार होवा छता पण, ए एनो आनंद नथे लई शकता, कारण के, एना मनमा जे एनी एक गहरी, एक उंडी जे छाप पड़ी गई अने जे रियाक्षान आवी गव, एना कारणे कोई पण वस्तु एन्जोई नाथी करी शकता, एकले जीवन मां आतो बहु इंपोर्टन्ट कडा छे, गोण छे, कि आपड़े कोई पण परिस्थिति नी अंदर अपसेट थावाने बदले, एमा थी कई रिते सेइफली पार थाई जाव, औने जेका एक सिखवानू छे, सि एवी बिलिब सिष्टम गणा मोटा भगना लोकों नी अंदर होई जे, आने खास करी ने, जेवो पोता ना कर्मक्षेत्र नी अंदर संसार मा रही, औने पोता नू रूटीन वर्क करता होई जे, कि गणा ने अवर्नेस पन होई, रस पन होई, पन एमनी बिलिब सिष्टम अपना जीवन ना सदगुणों चे के जे सारी सकार अत्मक अपड़ी मनो स्थितियों चे एने माटे अपने एम समझी बेठा जीए क्या तो बदा आदर्श चे अने अपना वस्तविक जीवन में पॉसिबल ना थी बदा चिन हो तो योगी होना चे तपस्वी होना चे देवता होना चे आपनु जे एक सामान्य मानव जीवन चे एना माटे निया बदी बाबतो ना थे परांतु सत्यता तो ए छे कि आपड़ु मानव जीवन ज्यारे स्रेस्टाने दिविय होई छे त्यारे अने देवता केवा मावे छे एटले देवताई जीवन एपण एक आपड़ा जीवननी स्थिती जे छे देवता बनू एटले कोई काल्पनीक चमतकारीक देवता बनू एटले के दिविय गुणो थी संपन्न मानव जीवन बनाव एटले आजे बधा सद गुणो के सत्यों नी जे वातापड़ने करवा मावी छे ए आपड़ा जीवन माटे नी जे चे योगी ना जे लक्षणों बत आपड़े दरेके मनो स्थिती बनावी जोयन आपड़ू वलन एप्रकार नू हवे आपड़े राखू जोये के आपड़े आपने जीवन माँ धारन करवानू छे आ बधा आदर्शों वास्तविक्तामा लावा माटे ना छे मात्र आदर्श्रीते अब्राई पर राखवा मा अथा मात्र अमुकत लोकों ने लागे वर गे अध्यात्मिक जीवन के योगी जीवन जीवा वाराने लागे मर गे ये बे अलग करी जिदा छे अलग करवानी जरूर न थी एक्ट्विल ए वस्तू आपड़े आपड़ाद जीवन माँ एपलाई करी आ आगर वदवानी वास्तव मां तमें अध्यात्मिक तानो इतिहास पन जुओ, तो पहलाना जे अध्यात्मिक व्यक्तियों हता, रिशी मुनियों जेने अपड़े कहिये छिए, एलोको पन पारिवारीक जीवन मा रेता था, छता एलोको एटला तपस्वी एता, एटला संशोधको हता, एमनी आर अना मात्थी ज, बध्धा विग्नानों शुद करूँ छे, पची ए आयरुवेद होय, के पची ए आकडा शास्त्र होय, गणितना अंको होय, के संगितना सुरो होय, आजे आपड़े जुए छे के जेटली वैग्नानी खोज छे, एना मूल प्रणेता भारतना रुषी मुनि ज, बराबर, एटले, एमने जे योग साधना करी, एसु हती, कि पोतानी मनोस्थिती ने उच्छ पवित्राने सत्य बनावानी साधना करी, जेना कारणे आपणे जे शुधियेची मेनत्ती, ए शुद्ध मनोस्थिती मां अटोमेटिक आपणने टच थत्तु होय, एन आवती होय, अवे ए रुशी मुनियों ग्रहस्ती हता, प्रवरत्ती मार्ग ना हता, एमने पत्नी हती बाळको हता, पड़ एमनों ग्रहस्त जीवान योग सक्ती थी चालतू हतू, प्रजोत्पती मंत्र शक्ती थी थती, मंत्र शक्ती एटले संकल्प शक्ती थी थती हती आतो कल्युग ना अंते कल्युग नी अंदर ज्यारे धर्म एनी स्रेश्ट धारणाओ थी नीचे आवीग लुको नामा तपनी शक्ती न रही अने धर्म ना अधिकारियों मा पण ज्यारे वैभव नो विलास अने प्रमाद आवी गया त्यारे फरीथ ही एने पुनर जीवित करवा माटे सन्यास मार्ग शरू था संसारिक जीवन थी अलग बद्धू छोड़ी ने एलोको चाले गया त्यार पच्छी लोको ना मना स्मेम थाई गव कि अध्यात्म अलग छे अने आपड़ू रोजिंदू जीवन आपड़ू व्याभारिक जीवन ए अलग चीज त्या सुधी एवो हत्तु जने बराबर छे अध्यात्मिक्ता ए जीवननु विग्नान जें पेलू विग्नान प कोई व्यक्ति पुरूशात करी अने हवी एनी अवस्था प्राप्त करे श्टेट ओफ माइंड आउल आवे तो विशेश्त जीवन में सु अनुभूती थे अध्यात्मिक्ता थाई आजे जो परिस्थिती प्रमाने ज मनोस्थिती आपड़े बदलता रहे तो आपड़े परिस्थिती प्रमाने अपड़े आपने लोलक नी माफख हलता रहे तो आपने अपने जीवन ने कोई चोक्का स्वरूद के स्थिती नहीं आपिर शखे अपने जो आपने अध्यात्मिक पुर्शार्थ द्वारा पोतानी शांत, स्थीर, शुद्ध, सत्यमनो स्थिती बनावानो पुर्शार्थ करी सूँ तो आपने आजनी हल्चलनी दुनिया नी वच्चे पाण पोतानी स्थीर, शांत, सुखमय, पोतानी स्रेष्ट स्थिती मा आपने रईशके ची जे मेक समुद्रमा तुफान आवे छे, अने माँ जे स्टीमर्स ट्रावेल करती होई छे तो होश्यार कप्तान सु करतो होई छे, कि जे आई आफ स्टॉम होई छे ए तुफाननु जे केंद्र बिंदू होई छे, ए होश्यारी थी एनी वच्चे जे ने पोतानी स्टीमर ने स्थीर अने सेफ करी देतो होईज। एज रिते आपने पण आ हल्चल ना समय मा हल्चल ने वातावरणी वच्चे आपने जो पोताना अध्यात्मिक स्वरूप, आत्मस्वरूप मा स्थित हवानो अभ्यास करीशूं। तो आसपास गमेतेटली हल्चल होवाँ छता आपने पोतानी शांत, स्थीर, एकरस, सत्यस्थिती मा स्थित्थाई शकीशूं। अने एने कारणे कोईपण परिस्थिती, कोईपण वात, कोईपण हल्चल आपने डिस्टर्ब ने करीशुके। आजे कोईपण कारियता में करो, फरी फाचुए बगाडो, फरी करो, फरी बगाडो, तो आपडो टाइम पण वेस्ट, आपडी एनर्जी पण वेस्ट, आपने जीवन मां काईक एचीव नहीं करीशुके। बहु सरस दीदी, आजे आप इयां आवया, अने आटला सुन्दर अने गंभीर विशेव उपर, अमने जे सहस्ता थी, आपने आटलू सरस ग्णान आप्यू, ते बदल खरे करूम आपनो दिल्थी आभार मानूचु, ठैंक्यू वेरी मत दीदी। तो दर्शक मित्रो, आजे आपने स्थीत प्रग्न अवस्था, एटले सु, अने त्यानू जीवन मां सु महत्व छे, ए आपने जोयू, मित्रो, अत्यारे आपने जानिये छे, के हल्चलनो समय छे, संजोगो पन अवार नवार बदलाता होई छे, अने एवी वीजी गनीबत पर फोकस करीने राखी सु, तो आपने जीवन मां जे साची सुक सान्ती छे, तेनो अनूबव तसे, मित्रो, आ विशाई खुबत जरूरी छे, और आपने जे डे टूडे लाइब छे, तेने खुबत स्परसे छे, और आपने अना विशेवू मांनू जू, के वधारे डिट जाईशू, तो आप सवने पर मजा आउसे, तो आजे एपिसोर पूर्ती आप विशेवूपर नी चर्चा ही समाप्त करिये छे, परन्दू आवती वक्ते नवा एपिसोर मां आपने आज विशेवूपर बात्चित चालू राखी सु, तो तेना सुधी मने रजा आप सुमी पित्रो, नमस्कार.